नमस्कार दोस्तों मैं हूँ यूसुफ अली आप देख रहे हैं सेफ नियूज लाइव आईए देखते हैं आज की खास ख़बर पालेना गर की साथ वर्षिय बच्ची के साथ हुआ दुशकर्म पालला गर चलाने वाले च्छपन वर्षिय संचालक पर लगा परातकार का हारोग आज के समय में छोटी बच्चों के साथ अशलील हरकते में हम दुराचार होने की कई गटनाय सामने आती रहती है ऐसी ही एक शर्मना गटना नाला सुपारे से सामने आई है जहां एक पालला गर में रहने वाले च्छी के साथ दुशकर्म जैसी अमान वी गटना गटित हुई वो भी सिर्फ साथ साल की कच्छी उमर में मामले में पुलिस ने पालला गर चलाने वाले 56 साल के व्यक्ति को गिफ्तार कर नियालाय में पेश किया नियाले ने आरोपी को 24 तरिक तक के लिए पुलिस हिरासत में बेज दिया इस मामले में जानकारी देते हुए नाला सुपारा पस्चिम पुलिस थाने के पुलिस निरिक्षक ने बताए कि नाला सुपारा के दमपती जो की पती पती दोनों ही नोकरी करते हैं ने अपने बेटी को सही देख रेक हो सके इसलिए अपने बच्ची को पालना ग्रह में रखा लेकिन पालनाग्रह में इंसानित के नाम पर कलंग कहे जाने वाले पालनाग्रह संचालक ने करीब डेड़ महीने दक बच्ची के साथ अशलील हरकते करते हैं दुशकर्म जैसी गिनोनी हरकत अंजान दी और तो और बच्ची पर इतना अच्चा चार किया कि बच्ची जखमी हो गई जिसके बाद परिजनों को मामले की जानकारी हुई परिजनों ने पुलिस में शिकायत दर्च करवाई नारा सुपरा पुलिस ने बलातकार का गुनाद दर्च करते हुए आरूपी को पकड़कर न नियाले ने आरोपी को चोईस तरिक तब पुलिस रासत में बेज दिया, ब्योरो रिपोर्ट सेफ नियुद लाए हूँ यहां पर कंप्लेंट दर्च करने के बाद में आरोपी को आरेश किया गया है जो जो धारा, 376 और कलम 4 और 6 के तहट पोक्सों के अंदर केस रिश्टर किया गया है आरोपी को आरेश करके कोट में पेश किया गया है वसे नियाले ने उनको 24-25 2021 तक PCR दी गई गई इस बारे में और भी वहां पर जो बेबिसेटिंग में और बच्चे है उनके बारे में पूस्ताज करके आगे की कारवाई कर रहे हैं इन्वेस्टिकेशन जारी है हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइफ पे अपने व्यापार एउं सेवा से संबंदित विज्यापन है तूं मोबाइल नंबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपर करें